क्या आपके भी मोबाइल के YouTube ऐप्स पर यह प्रॉब्लम आ रहा है? Your device isn't compatible with this version. तो मैं आपको बताऊंगा इसे ठीक कैसे करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, हम YouTube को ओपन करते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं इंस्टॉल नाउ पे हम क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम प्ले स्टोर पे क्लिक करते हैं तो डायरेक्ट ये यहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा है। अगर यह प्रॉब्लम आपको ठीक करना है तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखना होगा, क्योंकि एक भी सेटिंग अगर आपसे मिस हो गया तो यह प्रॉब्लम आपसे ठीक नहीं होगा। तो चलिए मैं आपको इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें। सबसे पहले आपको अगर आपका गूगल क्रोम अपडेट नहीं है तो आप गूगल क्रोम को अपडेट कर लेंगे, क्योंकि अपडेट नहीं होगा तो यह ट्रिक काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा अपडेट नहीं है तो यहाँ पे हम गूगल क्रोम को अपडेट कर लें। तो यहाँ पे मेरा गूगल क्रोम जो है अपडेट हो चुका है। चलिए हम ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो डायरेक्ट आप गूगल क्रोम को भी ओपन कर सकते हैं। गूगल क्रोम में आपको टाइप करना है मेन्यू अपडेट डॉट कॉम। अच्छे से आप एक बार देख लीजिए और यहाँ पे स्क्रीन में भी हम आपको लिख देंगे, ये आपको टाइप करके सर्च कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेन्यू अपडेट यहाँ पे आ जाएगा, ये ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पे मेन्यू अपडेट पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद वेबसाइट ओपन हो जाएगा और वेबसाइट के सर्च बार में आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे टाइप करेंगे your device, Y O U R your D E V I C E, ये टाइप करने के बाद यहाँ पे सर्च वाले बटन पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद यह इंटरफेस ओपन होगा तो यहाँ पे देख सकते हैं जो प्रॉब्लम आ रहा है उस पर आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद यह एक पोस्ट खुलेगा तो आपको स्क्रॉल अप कर देना है। तो यहाँ पे पेज को धीरे धीरे ऊपर कर देना है। इसके बाद यहाँ पे एक बटन मिलेगा योर डिवाइस इंस्टॉल, तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप योर डिवाइस इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं तो एक और नया पेज खुलेगा। तो कोई भी खुल सकता है पेज, जो भी खुलेगा स्क्रॉल अप कर देना है उस पेज को। और उस पेज के नीचे यहाँ पे देख सकते हैं इंस्टॉल नो का बटन होगा, ये होना ही होना है, ये ज़रूर होगा। तो यहीं पे इंस्टॉल नो पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे YouTube का एक एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल कर देना है। तो यहाँ पे इस पेज को फिर से स्क्रॉल अप करेंगे तो यहाँ पे एक डाउनलोड बटन होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड एपीके, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड हो रहा है, आपके सामने में ये डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड होने के बाद यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यह इंस्टॉल होने का प्रक्रिया शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंटिन्यू इंस्टॉलिंग पे क्लिक कर देंगे, फिर से इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके फ़ोन में जो है इंस्टॉल ये हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ओपन का एक ऑप्शन है, ओपन वाले बटन पे आपको जो है क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा सर्चिंग लेगा, वेटिंग करना पड़ेगा एक दो सेकंड। उसके बाद यहाँ पे आपका YouTube एप्लीकेशन देख सकते हैं ओपन हो जाएगा। तो अब यहाँ से कोई भी वीडियो देख सकते हैं, जैसे कि हम ये वीडियो देख सकते हैं, ऊपर में एक शॉर्ट्स है तो ये हम वीडियो देखना चाहते हैं, इस पर हम क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वीडियो चल रहा है। तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को जो है ठीक कर सकते हैं।